Realme 7 data usage setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस पे Data Usage Setting कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपको पता नहीं है कि सेटिंग कहाँ पर है और क्या-क्या सेटिंग आपको मिलेगा डेटा यूजेस के अंदर पे, तो इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा ज़रूर देखें। मैं आपको फुली एक्सप्लेनेशन के साथ यहाँ पर बताने वाला हूँ कि Data Usage Setting आप कैसे कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या है, अगर आपको यहाँ पे Data Usage Setting करना है तो जाइए मोबाइल के सेटिंग पर एंड then आपको क्लिक करना है SIM card and mobile networks. उसके बाद आपको नीचे में आना है और क्लिक करना है डेटा यूजेस पर। तो ये है दोस्तों आपका Data Usage Setting, जहाँ पर आप डेटा यूजेस देख सकते हैं कि आपके जो मोबाइल डेटा है उसमें कौन सा ज़्यादा कितना यहाँ पर यूजेस ले रहा है। ठीक है, अभी दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कि अभी ठीक है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा यूज़ जो है गूगल ड्राइव, तो वो ले चुका है ऑलरेडी 26.84 जी बी। Facebook ले चुका है 1.88 जी बी, यूट्यूब ले चुका है 1.87 जी बी, इंस्टाग्राम ले चुका है 1.6 G B, and then play store है four nineteen, four nine four M B, Voot है three sixty three M B and WhatsApp है three twenty eight, Spotify two sixty four and then आप देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो इस तरीके का यूजेस जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे हाई और सबसे ज़्यादा गूगल ड्राइव। ठीक है, तो उसके बाद अगर आप नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको मिलेगा मोबाइल डेटा लिमिट। ठीक है, मोबाइल डेटा लिमिट, यहाँ पर जाके आप डेटा लिमिट सेट कर सकते हैं। डे 14 ऑफ एवरी मंथ यहाँ पर बता रहा है। तो हमेशा दोस्तों मेरा जो डेटा लिमिट है वो शुरू होगा 14 तारीख से। ठीक है, तो वहाँ से ही मेरा डेटा लिमिट शुरू होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा डेटा लिमिट सेटिंग। ठीक है, daily mobile data limit setting. तो यहाँ पर टैप करके आप कस्टम लिस्ट पर क्लिक करें और उसके बाद जितना डेटा लिमिट सेट करना चाहते हैं उतना आप कर सकते हैं। एमबी के साथ भी कर सकते हैं, जीबी के साथ भी कर सकते हैं। ठीक है, कुछ इस प्रकार से। तो बस यहाँ पर जाके आप सेव कर दीजिए और आपका डेटा लिमिट सेव हो जाएगा। ये है दोस्तों मंथली के लिए, ऊपर में, नीचे में है आपको, ओके, ऊपर में है डेली का और नीचे में है मंथली का। ठीक है, डेली ऊपर में आप सेट कर सकते हैं और मंथली सेट करना है तो आपको नीचे में ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये है आपका डेटा लिमिट सेटिंग। अभी वाईफाई का डेटा यूजेस भी आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, कि वाईफाई के साथ कितना डेटा आपका यूज़ हो रहा है।
उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा नेटवर्क परमिशंस, ठीक है। तो जाके आप यहाँ पर नेटवर्क परमिशंस चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन सा एप्लीकेशन पे नेटवर्क परमिशन इनेबल है, कौन-कौन सा नेट एप्लीकेशन पे नेटवर्क परमिशन इनेबल नहीं है। तो आप यहाँ पर जाके वो मैनेज भी कर सकते हैं, ठीक है, कि कोई एप्लीकेशन का मुझे बंद कर देना है नेटवर्क परमिशन, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिलेगा डेटा सेविंग मोड, जहाँ पर जाके आप डेटा सेविंग मोड इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं। Apps in the background will not be allow use mobile data, ठीक है, यहाँ पर यह बता रहा है। तो ये है आपका डेटा सेविंग मोड। एंड आपको मिलेगा dual channel acceleration setting. Network speed will be intelligently increase when WiFi and mobile data are use simultaneously. तो ये सेटिंग दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो आप जाके यहाँ पर इनेबल करें। Apps that support network acceleration, तो दोस्तों ये नेटवर्क एक्सेलरेशन का फीचर है जिसको आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों आपका Data Usage Setting, जहाँ पर आप डेटा मैनेज कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.